आपसे पहला सवाल गौरव जी और वो सवाल ये कि आप कश्मीरी पंडितों के मुद्दों पर प्रखर होकर बोलते हैं लेकिन आज उन्हीं कश्मीरी पंडितों को अपनी सुरक्षा के लिए इतना डर लग रहा है कि वो एक साथ resignation दे रहे हैं आपने सुना होगा उनकी पत्न नाय व्यक्त करता हूं और बाकी चर्चा में राजनिती होगी वो अलग बात है लेकिन एक बात भारती जंता पार्टी का प्रवक्ता होने के नाते कहता हूं वो लोग आज सदमे में हैं शोक में हैं ऐसा नहीं है आज पूरा भारत और भारती जंता पार्टी भी सदमे में ह शोक में, क्योंकि उनका गम हमारा गम भी है और अगर एक नागरिक की भी जान जाती है, तो हमें भी उतना ही दर्द होता और हमारी जिम्मेदारी यह है कि हम सुनिश्चित करें ये जो हत्यारे हैं, जहां भी छुपे हैं, इनको गर्दन से खीच के निकाला जाए, और इनको की सजा हो यही न्याय उस परिवार के साथ होगा और इसमें बिल्कुल देरी ना हो यह कहने के बाद मैं एक चीज और कहूंगा देखिए अगर विपक्ष इसमें कहता है राजनिती करता है कि अनुछे 370 हटाया गया क्या बदलाव आया प्रियास कीआगया है सरकारदवारा और ये जो आतंकी होते हैं या उनके समर्थक होते हैं यहीं भी यहां पे हैं इसवक्ष मैं आपको बताता हूं क्यों नहीं हसूंगा इसके नहीं और कोई चर्चा का विश्य होता जरूर मैं कहता की देखिए उजागर कर रहा हूँ, बहुत दर्ट से और पीड़ा से कह रहा हूँ सबसे पहले देखिए यह यासीन मलिक की एक तस्वीर लाया यह यासीन मलिक की तस्वीर क्या दिखाती है, बहुत हसान है यह पूछना कि आपने क्या किया ये प्रधानमंत्री आवास के अंदर प्रधानमंत्री से हाथ मिला रहा है इसने चार एरफोर्स आफसर जो थे उनकी हत्या करी थी आज जेल की सलाकों के पीछ अनुचे 370 लगने के बाद जब हमने हटाया उसे तो स्टोन पेल्टिंग में 98 प्रतिशत की क हमीं आई है लेकिन अंजना जी ये बात सब के मन में होगी कि वो दिन कब आएगा जब एक भी एक भी नागरिक मारा नहीं जाएगा उसके लिए ही हमारा दर्ध संकल्प है और मैं बड़े दर्ध से कहता हूं कि एक नागरिक की जान गई है ये बहुत जादा है और इसकी प बोली चलाता है कसम हमें भारत बाकी उसको फालसी की सजा जरूर दिलवाएंगे ये जरूर सक्चे दिल से मत्या सतीज मालदाशा क्यों कश्मीरी पंडितों की हत्या हो रही है यह सिलसला है पिछले दिनों हमने देखा है देखे सबसे पहले दुरबागी वाली बात यह है जो पाटियर जी ने कहा बारती जंता पाटी जी के जब माइनारिटी की बात हम करते हैं कश्मीर में बारती जंता पाटी के कोई भी लोग वहां पर उनसे मिलने नहीं आता है यह हकीकत है जो इंपूट्स हमको मालूम है हमें मालूम है कि हमारे लोगों को मारा जा रहा है हम किरवी एजि सीजिस को बताते हैं एसकारों को बताते हैं बुरुकरादी ही मैसे मारे मणारे जा को बतायां, कोई कुछ नी करने को राजी नहीं है。 पुलिस कुछ नहीं करती है मैडम, अपने कौन से थाने में जाकर अब अब गंभीर बात बोल रहा है अब कौन से थाने में जाकर दर्ज करा मझा यह घृतने भी जितने भी सीनेयर बंदे लिप होमारे को प्रदिशने पर थोड़ी बात होती है कि फला जाएगा अतंकी कल मारेगा आपको एफायर दर्ज करानी चाहिए ना अगर आपके पास पुछ स्ट्रॉंग इंपुट है तो मैंडब ऐसा है कि जब हम यह कहते हैं विद इंपुट हम कह रहे हैं आप यह कहने हैं जाके आप एफायर करें जब यह गविविद दे इंपुट्स on the base of the intelligence काम करें ना जब हम इंपुट उनका काम है ने देखना हम तो इंपुट ही दे सकते हैं ना बट तो कोई काम नहीं होत आपका हाल चाल क्या है वह किस हालात में रह रहे हैं हमारे कितने कश्मिरी पंडे जो है रूलर एरियाज में रहे हैं वंडरेबल कंडिशन में रहे हैं किरायों पर रहे हैं कोई स्क्रीडी के सुदानी है